हेलो एवरीवन, मैं हूँ रूबी और आप आए हैं Taramadhu ki Rasoi चैनल पर। तो फ्रेंड्स, मुझे एक पाइनएप्पल फ्लेवर Cake का Order आया है और अगर आप इसकी कहानी सुनोगे ना तो चौंक जाओगे। एक्चुअली मैं कल पूरे दिन बिजी रही और किसी ने मुझे मेरे नंबर पर मैसेज भी छोड़ा हुआ था कल का कि मुझे एक Cake चाहिए, यहाँ पास में ही, यहाँ हमारी एक लोकेशन है वहाँ पर। और फिर सुबह जब मैंने फ्री होकर के अपना व्हाट्सएप में देखती हूँ तब मुझे पता लगा कि उनको Cake आज सुबह ग्यारह बजे चाहिए। और जब मुझे पता लगा तो बज रहे थे नौ। तो नौ बजे मैंने ये Cake बनाना स्टार्ट किया है और ग्यारह बजे मुझे पहुंचाना है वो Cake. तो इस दो घंटे के अंदर मैं इस पूरी प्रोसेस को कैसे करूंगी आज इस वीडियो में आपको दिखाऊंगी। और अभी तो मैं फ्रेंड्स ये स्पॉन्ज जब बन गया है उसके आगे का आपको दिखा रही हूँ कैसे कैसे मैंने तैयारी की, वो आप पूरे वीडियो में देखेंगे। और पाइनएप्पल फ्लेवर Cake है, चैनल से देख करके किसी ने ऑर्डर दिया और एक photo भी भेजी है साथ में कि मैम मुझे अपनी दीदी के लिए Cake बनवाना है और वो बारह बजे ऑफिस चली जाती है, तो ग्यारह बजे आप मुझे ये दे दीजिएगा। तो दो घंटे के अंदर फ्रेंड्स मैंने इसे बनाया और ये इतना अभी भी गर्म है कि मैं वेट कर रही हूँ थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो मैं इसकी लेयर कट करूँ। मैं इसे फ्रिज में भी रखूंगी ताकि ठंडा हो जाए। उसी बीच मैंने जब तक ये ठंडा हो रहा था मैंने अपनी देखिए क्रीम की तैयारी कर ली है, पाइपिंग बैग में भर लिया है सो that मैं उसकी फाइनल आइसिंग कर सकूं। और उस Cake में ना मुझे चॉकलेट, उन्होंने जो Cake दिया है उसमें चॉकलेट की कुछ इस तरीके की decoration है, Cake व्हाइट और ब्लू कलर के कॉम्बिनेशन में है। तो देखिए जब तक टाइम था वो भी मैंने बना लिया है और मतलब बाकी की तैयारी कर ली है, नोजल वोजल निकाल लिया है। वेट कर रही हूँ ये कब ठंडा हो। और अभी दस बज रहे हैं, मतलब Cake स्पॉन्ज को बनाने में, क्रीम रेडी करने में, Chocolate garnishing बनाने में मेरा एक घंटा चला गया। अब एक घंटे के अंदर इसकी क्रम कोटिंग, आइसिंग, decoration और इसकी डिलीवरी मुझे करनी है। तो अभी टाइम कम है, फटाफट से इसकी लेयर को कट करते हैं और इस Cake की decoration करते हैं। तो बहुत ही प्यारा सा Cake है, जब उन्होंने मुझे दिया तो मुझे बहुत अच्छा लगा। और इस इस Cake की खासियत यह है कि इसमें गोल्डन जो फ्लेक्स हैं वो भी लगाने हैं। तो यहाँ पर ये मेरे पास देखिए गोल्डन फ्लेक्स हैं, वो भी लगाऊंगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स जब भी आपको कुछ नया देखना हो, नया सीखना हो और फटाफट से इंस्टेंट Cake के ऑर्डर को कैसे कंप्लीट करना हो, कैसे अपने आइडियाज को सेट करना हो, वो सब जानना जानना अगर आप चाहते हैं तो सीधा Taramadhu ki Rasoi के चैनल पर आइए। आपको बहुत कुछ इस तरीके से मैनेजमेंट करके कैसे काम किया जाता है वो सब मैं सिखाती हूँ और जैसे खुद करती हूँ वैसे ही बताती हूँ। उसमें कोई मैं वो पर्दा नहीं रखती कि ये मेरा गंदा हो रहा है या मैं ये हो रहा है, जो जैसा है फ्रेंड्स सब आपके आगे है और टाइम कम है, फटाफट काम करते हैं। तो फ्रेंड्स आज मैं आपको मेजरिंग मशीन से ही मेजरमेंट करके बताऊंगी। तो यहाँ पर मैंने अपना बर्तन रख दिया और टेयर कर दिया है, मतलब इसका जो वेट है वो माइनस कर दिया है। और अब मैं अपने कप से लगभग डेढ़ कप प्रीमिक्स डालूंगी, वनीला फ्लेवर वाला जो बेसिक प्रीमिक्स आता है। और मैं ट्रोपोलाइट वाला प्रीमिक्स यूज कर रही हूँ और ये थोड़ा एक्स्ट्रा गिर गया, इसे निकाल लेते हैं। तो टोटल 180 ग्राम आपको आधा केजी के लिए प्रीमिक्स लेना है।
और इसमें हम डाल देंगे डेढ़ टेबल स्पून ऑयल। मार्केट के प्रीमिक्स में फ्रेंड्स कम ऑयल डलता है। वहीं अगर आप घर के प्रीमिक्स से बना रहे हैं या घर के मैदे से बना रहे हैं, फ्रॉम स्क्रैच केक बना रहे हैं, तब आपको तीन टेबल स्पून के करीब ऑयल डालना होगा। और अब मैंने यहाँ पर पाइनएप्पल का एमल्शन डाला है पेपिलोन ब्रांड का, जिससे कि फ्लेवर और कलर दोनों मुझे मिल जाएंगे। अगर आप फ्लेवर डालेंगे ना फ्रेंड्स तो केवल फ्लेवर आएगा, कलर नहीं आएगा, और उसके लिए फिर आपको जेल कलर या लिक्विड कलर यूज करना होगा। बट एमल्शन से दोनों काम एक साथ हो जाते हैं। अब यहाँ पर छह इंची का मैंने बर्तन लिया और इसके अंदर मैं ये जो ऑडी के इको बेक बेकिंग पेपर आता है ना, इसी को सेट करूंगी। और ये बहुत ही ईजी है इससे केक बनाना फ्रेंड्स, ये रीयूजेबल भी है। तो मैं यहाँ पर रीयूजेबल वाला ही बेकिंग पेपर यूज कर रही हूँ। धो करके आप इसे रख सकते हैं और दोबारा यूज कर सकते हैं। और यह सबसे अच्छी बात, इको फ्रेंडली भी है। तो यहाँ पर मैंने इसमें कोई ऑयल बटर नहीं लगाया है क्योंकि इसमें जरूरत ही नहीं पड़ती है, और सारा बैटर इसमें ट्रांसफर कर दिया है। अब इसको अच्छे से टैप कर देंगे और इसे करेंगे बेक। बेक करने के लिए फ्रेंड्स आज मेरे पास टाइम कम है, तो मेरे पास फटाफट से राउंड इलेक्ट्रिक ओवन पास में रखा था, मैंने उसको प्रीहीट होने रखा और इसी के अंदर अब मैं अपना केक बेक करूंगी। और टेम्परेचर भी देखिए आपको दिखा देती हूँ, 180 डिग्री पर मैं इसे यहाँ सेट करके लगभग 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ दूंगी। क्योंकि आज मेरे पास कम टाइम है फ्रेंड्स, तो ये काम फटाफट मुझे करना है। तो जब तक केक बेक हो रहा है हम यहाँ पर इसकी चॉकलेट रेडी कर लेते हैं। तो ये है व्हाइट चॉकलेट कंपाउंड, ये भी देखिए मेरी ऑलमोस्ट खत्म हो गई है, जल्दी मार्केट जाना पड़ेगा। और अब ना हम क्या करेंगे, चाकू से इसके छोटे-छोटे पीस कर लेंगे। और किसी ने मुझे कमेंट किया था कि मैम अगर आप आलू छीलने वाले पटेटो पीलर से करेंगे ना तो आपका काम आसान हो जाएगा, तो वो भी करूंगी ट्राई, बट आज तो कम टाइम है, फटाफट काम करना है। अब इसको करेंगे मेल्ट। तो मैंने एक बर्तन में पानी को गर्म किया और इसमें इस बाउल को रख दिया है, तो इसे भी दो मिनट ऐसे ही छोड़ना होगा सो that ये मेल्ट हो जाए। देखिए साइड में मैंने रख दिया है और तब तक मैं अपनी क्रीम को रेडी कर लेती हूँ। तो जब आपके पास ऐसी अर्जेंट ऑर्डर आ जाए ना, आप एक साथ खूब सारे काम कीजिए। जैसे मेरा केक भी बेक हो रहा है, उधर चॉकलेट मेल्ट हो रही है और यहाँ पर मैं क्रीम को निकाल रही हूँ और थोड़ी ही देर पहले ही निकाली थी, जैसे ही ऑर्डर का पता लगा तो ये अच्छे से मेल्ट नहीं हो पाई है। तो लगभग टू फिफ्टी एम एल है इसके अंदर क्रीम। तो मैं अच्छे से स्पैचुला से देखिए खींच खींच के इसमें से निकाल रही हूँ, क्योंकि बहुत सारी क्रीम ना डब्बे के नीचे रह जाती है। तो ये सारी हमने डाल दी है। अब इसमें मैं इसका ये जो बीटर है वो लगा दूंगी। और देखिए जल्दबाजी में हाथों का भी क्या हाल हो रहा है, मुझे ये लग रहा है कि फटाफट मैं इसको स्टार्ट कर दूं सो that cream भी बीट होना स्टार्ट हो जाए। और यहाँ धीरे धीरे देखिए चॉकलेट को भी थोड़ा सा हिला देते हैं, ऊपर नीचे कर देते हैं सो that ये आराम से जल्दी से मेल्ट हो जाए। तो एक मिनट फिर से इसे इसमें ही छोड़ देंगे।
और ये सब काम करने के बाद फ्रेंड्स मैंने अपने घर का थोड़ा काम निपटाया। लगभग 25 मिनट के बाद ये देखिए केक मेरा ऑलमोस्ट बेक होने वाला है और देखिए बाहर के रूम में केक बेक हो रहा है। इधर मैंने टेबल के नीचे अपने stand mixer में क्रीम को विप होने रख दिया है और ऊपर मेरे टेबल पर देखिए चॉकलेट भी अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो ये सारे काम एक साथ भी हो सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है फ्रेंड्स कि दो घंटे या एक घंटे में केक नहीं बन सकता, सब कुछ हो सकता है। बस आप थोड़ा सा अपने अंदर फुर्ती ज़्यादा लाइए और ये सोच के चलिए कि काम हो जाएगा। यहाँ पर देखिए चॉकलेट जो मेल्ट हो गई थी ना, उसमें मैंने एक ड्रॉप डाला है royal blue gel colour. Chocolate में हमेशा जेल कलर ही डालते हैं और फिर अच्छे से कर लिया है मिक्स, तो हमारी ये लाइट ब्लू कलर की जो चॉकलेट है वो रेडी हो गई है। क्योंकि मुझे इसकी चार छोटी छोटी चॉकलेट्स बनानी है तो मैंने अपना मोल्ड ले लिया है और थोड़ी देर इसको और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं सो that ये और थोड़ी सी पतली हो जाए।
और अब ये रूम टेम्परेचर पर आएगी ना, जैसे जैसे और पतली होती जाएगी तो मैं फटाफट से इन मोल्ड्स के अंदर इसे डाल देती हूँ। लगभग आधा आधा टेबल स्पून इनमें डालना होता है फ्रेंड्स, और चॉकलेट जो है अच्छे से बन जाती है। तो मेरी ऑलमोस्ट नाप से बराबर ही बनी है चॉकलेट, थोड़ी बहुत एक्स्ट्रा है, वो हमारी होनी भी चाहिए, कहीं इसमें टूट फूट हो जाए तो वो काम आ जाए। और अच्छे से इसे देखिए टैप करेंगे ना तो चॉकलेट स्प्रेड हो जाएगी। मेरी थोड़ी सी बची है तो मैं ये एक्स्ट्रा मोल्ड में भी डाल देती हूँ, इसको फिर रख लूंगी दोबारा कभी काम आने के लिए। ये देखिए, और अब मैं इसे रखूंगी फ्रिज में पाँच मिनट के लिए, जहाँ पर हम नॉर्मल खाना वगैरह रखते हैं। तो चॉकलेट गई फ्रिज में और यहाँ पर क्रीम भी हो गई है रेडी। चलिए इसे भी रेडी कर लेते हैं। और यहाँ पर केक भी रेडी हो गया। ये देखिए, जैसे ही मैंने हटाया भाप निकली एकदम स्टीम की, क्योंकि मैंने इसे बीच में एक बार भी नहीं खोला था फ्रेंड्स। और यही रीज़न है कि केक में अच्छे से शेप आती है, साइज अच्छा आता है, फूलता अच्छा है, डोम शेप नहीं आती, क्रैक नहीं आता। तो 25 मिनट से पहले तो आपको कभी केक नहीं खोलना है। और अभी देखिए केक गर्म है ना, तो मैंने क्या किया, तुरंत निकाला इसको, फ्रीजर में रख दिया है ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए, क्योंकि अब मेरे पास कम टाइम है। तो जब तक केक ठंडा हो रहा है ना, हम चॉकलेट्स को डीमोल्ड कर लेते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया चॉकलेट्स हमारी बन गई है, कलर कितना प्यारा आया है देखिए। मुझे वैसे चार चाहिए बट पांच मैंने बना ली हैं। चलिए ये काम भी हो गया है और क्रीम तो विप हो ही गई थी। चलिए इसको जब तक ना पाइपिंग बैग में भर लेते हैं और हमारा केक भी ना ऑलमोस्ट तब तक ठंडा हो जाएगा ताकि हम उसकी लेयर को कट कर सकें,
क्योंकि एकदम गरम-गरम केक को अगर निकालने लगूंगी या कट करूंगी ना तो वो टूट फूट जाएगा। तो थोड़ी देर के लिए फ्रीजर में रखना बहुत जरूरी है। और यहाँ पर देखिए पाँच मिनट ही रखा है, ऑलमोस्ट इतना ही ठंडा हो गया है कि मैं इसे आराम से पकड़ सकती हूँ। हालांकि अंदर से ये गर्म है, उसका भी इलाज अभी करेंगे, पहले इसको डीमोल्ड कर लेते हैं। तो ये मैंने निकाल लिया केक, थोड़ा सा टैप करने से ये देखिए बाहर आ जाएगा। बर्तन अभी भी हल्का गर्म है क्योंकि टाइम कम है ना तो रख नहीं पाई हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं थंबनेल की तैयारी मैं कर रही हूँ, कितना बढ़िया स्पॉन्ज मेरा रेडी हो गया है और चॉकलेट्स भी हमारी रेडी है।
चलिए ये सब तो चलता ही रहेगा, बीच में एक मिनट इसके लिए भी निकालना पड़ता है फ्रेंड्स। तो अब हम केक की लेयर्स को कट करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं टॉप लेयर को रिमूव कर रही हूँ, थोड़ी सी हल्की सी डोम शेप जो होती है, और कलर देखिए कितना प्यारा आया है।
तो जिन लोगों को इस तरीके के कलर चाहिए ना, वो एमल्शन जरूर यूज करें, जिससे फ्लेवर और कलर दोनों ही एक साथ आ जाए। और ये एमल्शन क्रीम में भी यूज किए जाते हैं फ्रेंड्स, बट कलर थोड़ा सा लाइट आता है। हाँ, केक के बैटर में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। तो यहाँ पर देखिए थ्रेड की मदद से मैं आज इनकी लेयर्स को कट कर रही हूँ, क्योंकि केक मेरा अभी भी गर्म है और हल्का सा टूट भी गया है। कोई बात नहीं, इसे और थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। तो केवल दो ही मिनट फ्रेंड्स मैं अब छोड़ सकती हूँ, क्योंकि मेरे पास कम टाइम है। तो यहाँ टर्न टेबल के ऊपर मैं अपने इस केक को रख करके आइसिंग कर रही हूँ, ताकि ये और टर्न टेबल की ठंडक से ठंडा होता जाए। तो चीनी और पानी के मिक्सचर से करेंगे इसे मॉइस्ट। क्रीम हमारी पहले से ही रेडी है, तो स्पैचुला से जितनी भी क्रीम आप लगाना चाहें लगाएं और फिर इसे अच्छे से इवनली स्प्रेड करें। टेढ़ा मेढ़ा बिल्कुल भी स्प्रेड नहीं करना, कहीं भी ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए, क्योंकि यही रीज़न है आपकी केक की शेप बिगड़ने का। ये एकदम प्लेन होगी तो आपका केक परफेक्ट बनेगा। तो यहाँ पर पाइनएप्पल फ्लेवर केक है, तो डाल दिया है मैंने पाइनएप्पल का क्रश, और साथ ही मैं डालूंगी अपनी सिग्नेचर रेसिपी पाइनएप्पल की फिलिंग। और फ्रेंड्स अभी मार्केट में ना यहाँ बहुत सारे पाइनएप्पल आ रहे हैं गुवाहाटी में, शायद यहाँ पर अभी सीजन है, तो मैं जल्दी आपको ये पाइनएप्पल की फिलिंग बनाना भी सिखाऊंगी और क्रश बनाना भी। तो बने रहिए मेरे चैनल पर, जल्दी इसकी रेसिपी आपको मिलेगी। अभी टाइम थोड़ा सा मुझे कम मिल पा रहा है क्योंकि वर्कलोड ज़्यादा है, केक्स वगैरह के ऑर्डर से जैसे ही फुर्सत मिलेगी जरूर सिखाऊंगी आपको। यहाँ पर लगभग डेढ़ टेबल स्पून मैंने डाल दिया पाइनएप्पल की फिलिंग।
सेकेंड लेयर रख दी है जो थोड़ी घायल भी हो गई है, इसको भी मॉइस्ट करेंगे, क्रीम लगाएंगे, क्रश, फिलिंग और फिर तीनों लेयर्स को इसी तरीके से अरेंज कर लेंगे। तो देखिए अभी मेरे पास कम टाइम बचा है बहुत ही, और फटाफट इस केक को बनाना भी है और address पे केक को पहुंचाना भी है। तो मैं तो जनरली केक नहीं देने जाती हूँ फ्रेंड्स, डिलीवरी मैं खुद नहीं करती हूँ, मैं किसी ना किसी को बोलती हूँ, उनको थोड़ा पैसा देती हूँ कि आप मेरा ये काम कर दीजिए और वो लोग इसे छोड़े आते हैं। तो यहाँ पर देखिए कम टाइम है ना, तो मैं क्या कर रही हूँ, क्रम कोटिंग साथ के साथ ना साइड की भी करते जा रही हूँ, क्योंकि बाद में फिर वो मुझे दिक्कत नहीं देगा। और यहाँ पर मेरी क्रश की बॉटल भी पूरी खत्म हो गई है, ऑलमोस्ट सामान कम खत्म हो जाता है, पता ही नहीं लगता है, फटाफट से लाना होगा क्योंकि पाइनएप्पल फ्लेवर केक बहुत जल्दी आता है ऑर्डर। तो ये डाल दिया है क्रश और ये गई फाइनल लेयर हमारी केक की। और रखने से पहले इसके पीछे के बेकिंग पेपर को रिमूव करेंगे और इसे आप धो करके दोबारा रीयूज भी कर सकते हैं, जैसा मैं बताती हूँ। और अब फाइनली थोड़ी सी इस पर क्रीम ऊपर रखेंगे और इसी की मदद से पूरे केक की क्रम कोटिंग करेंगे। तो जल्दी जल्दी कर लेती हूँ फ्रेंड्स, ये सब तो मैं आपको दिखाती ही रहती हूँ रोजाना अपने वीडियोस में फुर्सत में, बट ऐसे अर्जेंट ऑर्डर आते हैं ना तो मोबाइल पूरा रेडी नहीं होता है, उसमें स्पेस भी नहीं होती, कभी कभी बैटरी भी कम होती है, तो बीच बीच में वो भी मैनेज करना पड़ता है फ्रेंड्स। जल्दी नया फ़ोन भी लाऊंगी सो that दो फ़ोन से अपना काम कर सकूँ, पूरा पूरा फ़ोन भर जाता है और टाइम बिल्कुल नहीं मिलता कभी कभी। यहाँ पर देखिए थोड़ी थोड़ी क्रीम लगा करके मैंने पूरे केक की कर ली है क्रम कोटिंग और टाइम बिल्कुल नहीं है तो हम डायरेक्ट इसके ऊपर फाइनल आइसिंग करेंगे। तो जो बची हुई क्रीम है उसके अंदर मैं ये रॉयल ब्लू कलर डाल रही हूँ शेफ मास्टर का। अच्छे से इसको कर लेंगे मिक्स, क्योंकि मुझे लाइट शेड ही चाहिए, जैसा हमारा चॉकलेट का आया था ना कुछ उसके आसपास का ही शेड हम लेंगे। और यहाँ पर अच्छे से मैंने कर लिया है मिक्स। अब इसको भर लेंगे पाइपिंग बैग में सो that हम इससे फाइनल आइसिंग कर सके और इससे हमारा काम भी आसान हो जाएगा। यहाँ पर पाइपिंग बैग का छेक थोड़ा मोटा कट गया है बट समहाउ मैं मैनेज करूंगी। ये देखिए, और इस तरीके से ना क्रीम बहुत अच्छे से लग जाएगी। कहीं कहीं कलर अच्छे से मिक्स नहीं हुआ है बट स्क्रैपर से जब मैं इसकी फिनिशिंग करूंगी ना तो वो अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर क्रीम अच्छे से लगाने के बाद अब स्पैचुला से या पैलेट नाइफ से पहले आपको ऊपर की क्रीम को स्मच करना है फ्रेंड्स, कभी भी साइड की क्रीम को पहले मत कीजिए, इसको अच्छे से प्लेन कीजिए, एक्स्ट्रा क्रीम हटा दीजिए और फिर साइड की क्रीम को 90 डिग्री एकदम पैलेट नाइफ को रख करके टर्न टेबल की मदद से आपको फिनिशिंग देनी है। तो ये बहुत सारे लोगों को दिक्कत आ रही है कि मैम सब कुछ हो जाता है क्योंकि फिनिशिंग अच्छे से नहीं होती। तो जैसे मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बता रही हूँ, देखिए मुझ पर भी एकदम ये अर्जेंट ऑर्डर है, लेकिन फिर भी मैं कोई भी इसका जो स्टेप है वो टाइम पास नहीं कर रही हूँ, स्किप नहीं कर रही हूँ, क्योंकि अगर मैंने वो किया तो मुझे कहीं ना कहीं दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। तो आराम से काम हो जाए, जल्दी काम हो जाए, उसके लिए दो मिनट एक्स्ट्रा लग जाए बट काम एक ही बार में हो जाए ना, वो ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पर देखिए फाइनल आइसिंग हो गई है और अब मैं इसको अपने बोर्ड पर शिफ्ट कर रही हूँ पैलेट नाइफ की मदद से इस तरीके से। देखिए कितने आराम से आ गया। और अब इसके ऊपर ना मुझे थोड़ा सा ना पैलेट नाइफ से पैटर्न बनाना है, तो मैंने क्या किया, व्हाइट कलर की क्रीम के थोड़े थोड़े ड्रॉप्स इस पर लगा दिए और ये लिया छोटे वाला पैलेट नाइफ और ऐसे जिग जैग, मतलब दाएं से बाएं, बाएं से दाएं आपको इस तरीके से रोटेट करना है। तो कहीं कहीं व्हाइट, कहीं कहीं ब्लू का शेड भी आ जाएगा और ये पैलेट नाइफ के जो मार्क्स है ना वो बेसिकली मुझे डिजाइन चाहिए, क्योंकि जिनका ये केक बना रही हूँ ना उन्होंने मुझे photo भी दी है कि मुझे ऐसा केक चाहिए, तो उसमें ऐसा ही डिजाइन है।
तो वही मैं ट्राई कर रही हूँ, बट जब मैंने कर लिया ना तो मुझे मज़ा नहीं आया। फिर मैंने सोचा इसमें ब्लू कलर थोड़ा सा और डार्क मुझे देना होगा, क्योंकि उनकी photo में ना डार्क कलर दिख रहा था। अभी लास्ट में मैं आपको photo भी दिखाऊँगी। तो मैंने क्या किया, थोड़ा सा कलर और डाला, अच्छे से किया स्मच, और फिर इसके भी ड्रॉप्स इस तरीके से पैलेट नाइफ से ही लगा लिए और फिर से पैलेट नाइफ से इस तरीके से दाएँ से बाएँ पैटर्न देना स्टार्ट किया। तो इस बार पैटर्न जो है वो अच्छा बना और सुंदर भी लगा। पहले से अच्छा लग रहा है ना आप लोगों को भी। ये देखिए दाएँ से बाएँ आपको सिर्फ करना है और ये जो मार्क्स है ना, यही हमारा एक डिजाइन पैटर्न बनाएंगे। तो ये हो गया है रेडी। अब जो बची हुई क्रीम है उसको मैंने पाइपिंग बैग में भरा है और जिसमें मैंने टू डी नोजल, जो एन टू नोजल है ना, वो लगाया है, क्योंकि एन वन नोजल ना मेरा थोड़ा बिजी था किसी काम में, तो वो लगा लिया है। और साइड में थोड़ी सी ना व्हाइट क्रीम भी एक्स्ट्रा डाली है साथ मिक्स करके, सो that blue और व्हाइट का एक रोजेट प्यारा सा बने कुछ इस तरीके से। मैं पहले स्पैचुला पे आपको दिखा देती हूँ बना के, ये देखिए। और ऐसे ही आ, मुझे पांच रोजेट बनाने हैं, क्योंकि मैं एक डिज़ाइन को फॉलो कर रही हूँ तो बिल्कुल उसके जैसा ही मुझे बनाना है, उन्होंने स्ट्रिक्टली बोला है। यहाँ पर देखिए हल्का हल्का ये ई बनाते बनाते पांच रोजेट मैंने बना दिए हैं, जो कि ऑलमोस्ट मेरे केक के हाफ को कवर कर देंगे। ये देखिए अब इनके बीच बीच में हमने जो चॉकलेट बनाई है ना ब्लू कलर की, वो हम इंसर्ट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही सुंदर सा डिजाइन बनकर के रेडी होगा, अभी आप देखिएगा। तो ये हमने लगा दी है पांचों चॉकलेट और अब ब्लू कलर की क्रीम से ही ना केक के नीचे हमें बनाना है पर्ल वाला बॉर्डर। तो यहाँ पर देखिए सेम उसी कलर की क्रीम को मैंने पाइपिंग बैग में भरा है, छोटा सा उसका छेद कट किया है और बिल्कुल धीरे धीरे पेशेंस के साथ एक एक पर्ल एक जैसा बने। तो इसको बनाने में लगभग एक से दो मिनट लग जाता है। मैंने यहाँ पर मोबाइल की स्पीड को बढ़ाया है, बट मेरी स्पीड स्लो ही है क्योंकि मुझे बहुत ही सुंदर से ये नीटली एकदम बॉर्डर बनाना है। और ये देखिए कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पर ना फ्रेंड्स इससे हम गोल्डन फ्लेक्स से डेकोरेट करेंगे, क्योंकि उस केक में भी कुछ ऐसा ही है। तो यहाँ पर छोटे छोटे ये फ्लेक्स में लेकर के पहले तो रोजेट के सेंटर में लगाऊंगी और बहुत ही सुंदर इससे केक लगेगा। अभी देखिएगा साइड में जो हमारा हाफ केक खाली रह गया है ना, वहां पर भी इसकी पूरी एक लाइन बनेगी। पहले हमने रोजेट पे लगा लिया है, अब छोटे छोटे पीसेस को मैं इसकी इस साइड में लगाऊंगी और इससे जो हमारी रफ एजेस है ना, जो हमने स्पेचुला से या सॉरी पैलेट नाइफ से पैटर्न देकर के बनाई थी और वहाँ छूट गई थी, वो भी कवर हो जाएगी। ये देखिए तो धीरे धीरे मैंने ये पूरी लाइन को कवर कर लिया। तो देखिए केक कितना सुंदर लगने लगा है और अभी और भी अच्छा लगेगा क्योंकि हम इस पर और भी कुछ करेंगे अभी। तो ये हमारी लग गई हैं सारी फ्लेक्स इसके साइड में। और अब ना फ्रेंड्स इसके ऊपर मैं करूंगी सिल्वर लस्टर डस्ट का स्प्रे, क्योंकि ब्लू पर सिल्वर कलर अच्छा लगेगा। और इसको करते ही देखिएगा केक में क्या गजब की शाइन आ जाएगी। जितने भी ये नीचे बॉर्डर बनाए हैं ना वो सारे चमकने लगेंगे। और फ्लावर्स पर भी कर दिया है। और अब थोड़े थोड़े मैं ये जो व्हाइट कलर के छोटे छोटे बॉल्स आते हैं ना, इनको स्प्रिंकल करूंगी। हालांकि उनके केक में ये नहीं है क्योंकि photo ऐसी है कि दिख भी नहीं रहे हैं, बट मैं अपनी तरफ से इसमें थोड़ा सा अपना टच जरूर दूंगी।
क्योंकि हूबहू तो मैं किसी के केक को देख करके बनाती भी नहीं हूँ, उसमें कुछ चेंजेस ज़रूर करती हूँ सो दैट वो रिक्रिएट हो जाए और नहीं तो फिर बहुत सारे लोग हैं जो पीछे पड़ जाएँगे। <laughs> तो यहाँ पर ना जिनका ये केक है ना फ्रेंड्स, उन्होंने मुझे लिख के भी दिया था कि आप ऊपर ज़रूर लिखिएगा हैप्पी बर्थडे बा, क्योंकि ये कोई अपनी दीदी के लिए बनवा रहे थे। यहाँ पर मेरे पास चॉकलेट गनाश ना पहले से ही रेडी था फ्रिज में, जस्ट उसको मैंने हल्का सा हाथों से सॉफ्ट कर लिया और ये मैंने लिख दिया है हैप्पी बर्थडे बा। केक बहुत सुंदर लग रहा है। पहले मैंने ना फ्रेंड्स इसकी एक वीडियो क्लिप ली इसी तरीके से लिख करके, फिर बाद में दिमाग लगाया कि ये जो हैप्पी बर्थडे बा लिखा है ना, यहाँ पर मैं कुछ व्हाइट कलर के बॉल्स अगर स्प्रिंकल कर दूंगी तो वो और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो फिर उसके बाद तुरंत एक दो मिनट मेरे पास थे, मैंने छोटे वाले बॉल्स भी डाल दिए जिससे कि पैटर्न के ऊपर ये और भी अच्छा और अट्रैक्टिव लुक दे। ये देखिए, और इस तरीके से फ्रेंड्स लगभग दो घंटे के अंदर मेरा ये जो पाइनएप्पल फ्लेवर आधा केजी का केक है वो रेडी हो गया है। और यहाँ पर मैंने फ्रेंड्स चॉकलेट भी इसके ऊपर लगाई है ना, तो इसका वेट थोड़ा सा ऊपर जाएगा। और ये चीज़ मुझे पहले से ही पता थी, बट मैं अपने subscriber की तरफ से कोई अगर Cake का Order आता है ना तो खुद कुछ ज़्यादा वेट करके देती हूँ, तो इसीलिए मैंने प्रीमिक्स में कोई कटौती नहीं की। बट अगर आप ये केक बना रहे हैं आधा केजी का परफेक्ट, तो प्रीमिक्स फिर 170 ग्राम लीजिएगा। और मैं आपको दिखा भी देती हूँ कि इसका वजन 500 ग्राम से तो ऊपर ही जाएगा, मैंने अभी देखा नहीं है। ये देखिए, तो ये मैं अपनी तरफ से उन्हें एक्स्ट्रा दे रही हूँ, बट अगर आपको आधा केजी का केक बनाना है तो 170 ग्राम प्रीमिक्स लीजिएगा, क्योंकि इस पर चॉकलेट यूज होगा।
तो फाइनली फ्रेंड्स 11 बजे मेरा ये जो केक है, जैसी उन्होंने photo भेजी थी वैसा बन करके रेडी है। और अभी फटाफट से मैं इसको पैक करूंगी क्योंकि पाँच मिनट बचे हैं, दस बज के पचपन मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ पर मैंने पहले ही अपना बॉक्स निकाल के रखा हुआ है और अब मैं इसे पैक कर रही हूँ। तो इस तरीके से देखिए दो घंटे के अंदर भी केक बन जाता है, तो आप लोग जरूर ट्राई कीजिएगा। और अभी मैं पास से दिखा देती हूँ आपको इसे।
तो ये मैं अपने केक को अब देखिए पैक कर रही हूँ। तो आई होप आज की इस वीडियो से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। तो फटाफट से बिना देरी के इस वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर दीजिए और मुझे Instagram फेसबुक पर भी प्लीज़ प्लीज़ फॉलो कर लीजिएगा और Taramadhu डायरीज को भी विजिट कीजिएगा, वहाँ पर भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और फ्रेंड्स अब मैं आपको वो केक की photo दिखाती हूँ जो उन्होंने मुझे भेजी थी और बाद में अपनी दीदी को केक देने के बाद उन्होंने मुझे photo शेयर की और वीडियो बनाना वो भूल गई, बोली एक्साइटमेंट में हम भूल ही गए। तो इस तरीके से फ्रेंड्स केक टाइमली डिलीवर हो। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे कल फिर से कुछ नया धमाकेदार सा सीखने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।